आप बैठ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दूरदर्शन परिवार की पूरी टीम की तरफ से मैं अप्लव सक्सेना आप सभी का आज के हमारे विशेष कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। हस्तशिल्प, इसे हस्तकला भी कहते हैं या फिर हैंडलूम, सिर्फ राजस्थान में ही नहीं, भारत में ही नहीं, पूरे देश विदेश में भारत का परचम लहराने वाली ये कला है। इस कला को तो हम नतमस्तक करते ही हैं, साथ ही साथ में हम साधुवाद करते हैं इससे जुड़े हुए कलाकारों का। जब हम मैं बोल रहा हूं तो सब हम तो करते ही हैं, हम भारतवासी तो करते ही हैं, साथ ही साथ में हमारी भारत सरकार हमेशा चाहती है कि हस्तकला यानी हैंडलूम के क्षेत्र में जितनी ज़्यादा वो भागीदारी कर सकें, जितने वो कलाकारों को आगे बढ़ा सकें और इस कला को देश विदेश में जितना ज़्यादा हो सके प्रचलित कर सकें। फिर इस बारे में अगर हम बात करें तो आती है बात कलाकारों को उनके द्वारा कुछ योजनाएं देने की या फिर उनको समृद्ध बनाने की या फिर स्वावलंबी बनाने की। आज हम इसी एक इसी तरह की एक योजना के बारे में बात करने वाले हैं जिसका नाम है समर्थ योजना, और इसके बारे में हम आज बात करने के लिए हमारे साथ में स्वागत करना चाहते हैं तपन शर्मा जी का। आपका बहुत बहुत स्वागत है तपन जी। आप उप निदेशक हैं बुनकर सेवा केंद्र वस्त्र मंत्रालय भारत सरकार के। तो तपन जी, हम हमेशा से जानते हैं कि हस्तशिल्प, हस्तकला, हैंडलूम को लेकर के सरकार अपनी तरीके से बहुत ज़्यादा भागीदारी रखती है। वो चाहती है कि इस कला को देश विदेश में आगे लेके जाया जाए और साथ ही साथ में कलाकारों के लिए हमेशा वो आगे बढ़ चढ़ करके कुछ योजनाएं लेकर के आती रहती हैं। भारत सरकार की अगर हम समर्थ योजना के बारे में बात करें तो सबसे पहले हमारे दर्शकों को ये बताएं योजना क्या है और इससे किस तरह से लाभ मिल रहा है।
हथकरघा एक सेकंड लार्जेस्ट जॉब प्रोवाइडर है इंडिया में, भारत सरकार, भारत में, और राजस्थान में करीब पंद्रह हज़ार बुनकर इस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं।
जी।
एक स्किल अपग्रेडेशन एक बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है हथकरघा क्षेत्र का, और समर्थ स्कीम के द्वारा जो है इस स्किल अपग्रेडेशन स्कीम को इम्प्लीमेंट किया गया राजस्थान स्टेट में।
जी।
ये 2021-22 में जो है फाइनेंशियल ईयर में इम्प्लीमेंट की गई थी, और बुनकर सेवा केंद्र जयपुर ने टोटल जो है 17 ट्रेनिंग प्रोग्राम्स 10 डिस्ट्रिक्ट में, विभिन्न डिस्ट्रिक्ट्स में करे गए। तो हमारा ये प्रयास रहा कि जो नए नए प्रोडक्ट्स, नए नए जो है टेक्निक्स इंट्रोड्यूस किए जाएं, जिससे जो है इन लोगों को, बुनकरों को जो है नए प्रोडक्ट बना सकें और मार्केट ओरिएंटेड जो है लिंकेज डेवलप की जा सके।
जी। तो ये भारत सरकार की, जैसे आपने जाना भी, एक योजना है जिससे कि बहुत सारे लाभार्थी जुड़े हुए हैं। तो कुछ लाभार्थियों को क्यों ना आपसे मिलाया जाए। हमारे साथ में आज बुनकर कलाकार भी हमारे साथ में, आपका भी हम बहुत बहुत स्वागत करते हैं, धन्यवाद देते हैं हमारे बीच में पधारने का।
धन्यवाद।
तो सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहता हूं माधुराम जी, आप एक बुनकर हैं, इस कला से आप बहुत सालों से जुड़े हुए हैं।
हाँ जी।
सबसे पहले अपना थोड़ा परिचय दें हमारे व्यूअर्स के लिए।
तो मेरा सभी दर्शकों को राम राम, नमस्कार, खमा गणिसा। और मैं राजस्थान जैसलमेर पोकरण के मैं थाट गांव में रहने वाला हूं और बुनाई का काम करता हूं।
क्या बात है।
ये बुनाई का काम पीढ़ी दर पीढ़ी हमारी करती आ रहे हैं। हमारे दादाजी करते थे, हम पिताजी से सीखे। अब पिताजी हमारे बीच में नहीं रहे, पर उनकी कला है वो हम जीवित रखते हैं और को कला को करते हैं और बच्चे भी कर रहे हैं कला को।
जी।
तो कला को यहाँ तक भारत सरकार ने इस कला को जाना है, पहचाना है, तभी उसने दो, दो हज़ार सोलह में हमारे को राष्ट्रीय नेशनल अवार्ड की नवाजा गया और दो हज़ार उन्नीस में संत कबीर नेशनल अवार्ड के लिए हमें सम्मानित किया।
जी। जी।
बहुत खुशी हो रही, खुशी जाहिर करता हूँ मैं उनको।
बहुत बढ़िया।
और दो हज़ार बाईस में हमको राजस्थान रत्न उद्योग से भी हमने हमको सम्मानित किया। तो ये देखते हुए ये हमारी कला को भारत सरकार ने जाना है, पहचाना है, उसके लिए हम आभार व्यक्त करते हूँ, करता हूँ और उनका धन्यवाद करता हूँ कि ये हमारी कला को जानते हैं, पहचानते हैं। और
तो माधुराम जी, आप बहुत साल से, जैसे आपने बताया, पीढ़ी दर पीढ़ी ये काम करें। सबसे पहले एक बार माधुराम जी के लिए तालियां होनी चाहिए। संत कबीर अवार्ड से आपको सम्मानित किया गया है, बहुत ही हमारे लिए गर्व की बात है।
धन्यवाद। बहुत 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 ये सम्मान, मान सम्मान मेरा नहीं, ये मेरी कला का बुनकरों का है। जो बुनकर सभी उनका इन, इन मान सम्मान से बुनकरों को मनोबल बढ़ता है, उनको नई ऊर्जा मिलती है और नई पीढ़ी जुड़ने की कोशिश करती है कि हाँ क्यों नहीं हम भी ऐसी कला को सीखे और हम भी ऐसी कला को करें, इनसे आमदनी होगी, लाभार्थी होगी इस कला से, तो वो भी जुड़ रहे हैं और कर रहे हैं। और
तो माधुराम जी, ये जो, जो योजना भारत सरकार लेकर के आई है, इससे किस तरह से आप लाभान्वित हुए?
तो भारत सरकार की ये समर्थन योजना की तहत से हम ये बुनकर सेवा केंद्र से टीम आई और हमको बताया कि भारत, भारत सरकार की समर्थन योजना है ऐसी, तो आप बुनकरों को इकट्ठा करो, उनको सिखाओ, हम आपका सहयोग करेंगे, जो भी ये सहयोग करेंगे, आप ऐसा करो।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी।
तो न, मैंने इनकी टीम के सहयोग से कुछ बुनकर दिए, समझाना मुश्किल हो जाता है, कोई छोटे काम को करना उनको मुश्किल हो जाता है। तो हाँ,
आप बहुत बड़े कलाकार हैं, आपका कला के लिए एक बार वापस से तालियां बननी चाहिए।
तो, तो बुनकरों को इनकी सहयोग से मैंने इकट्ठा किया, उनको समझ समझाया भी, मैंने समझाया उनको टीम को भी ना पूरा प्रयास किया समझाने का कि भी आप इससे जुड़ो, भारत सरकार की ऐसी योजनाएं का लाभ सरकार दे रही तो आप इनसे लाभ का फायदा उठाओ, लाभ को करो।
जी। जी। जी।
तो इन्होंने मुझे ट्रेनिंग के लिए ट्रेनर मास्टर सुना और मैं बुनकरों को इकट्ठा करके जो व्यक्तिगत लूम अपने घरों में काम करते थे तो दस लूम भी हम इकट्ठे करके उन बुनकरों को इकट्ठे करके इकट्ठे काम किया, सिखाया और अभी चालीस बुनकर जो काम कर रहे हैं और नया सीख रहा है और नया लोग सीखने की कोशिश कर रहा है।
जी।
ये भारत सरकार की समर्थन योजना का हम स्वागत करते हैं।
जी।
ऐसी आशा करते हैं कि और भी ट्रेनिंग मिले और नया बुनकर जोड़े, जुड़े इससे और ना, नया कुछ सीखे और नया पा, सीख पाए। तो भारत सरकार का सहयोग मिलता है और भी आशा करता हूँ कि और भी सहयोग मिले हमें, जो और भी बुनकर भाइयों हमसे जुड़ पाए, भारत सरकार से जुड़ पाए और इसकी योजना का लाभ ले पाए। तो भारत जो कला है ये भारत में तो चलती है न, पर हम इनको आगे बढ़ाने विदेशों तक पहुंचाना चाहते हैं कि भारत सरकार की सहयोग से ये कला बहुत दूर विदेशों में भी जाने की भारत की कला है, ये भारत की राजस्थान की कला है इसलिए।
जी। जी। क्या बात है। तो तपन जी, बहुत ही अच्छी बात माधुराम जी ने बोली, लेकिन मैं आपसे जानना चाहता हूँ, जैसे राजस्थान बुनकर रत्न अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया या फिर संत कबीर अवार्ड से सम्मानित किया गया, क्या इस तरह से सम्मानित करने होने से कुछ और बुनकरों को भी फ़ायदा होता है, लाभान्वित होते हैं वो, या शायद वो मोटिवेट होते हो कि हाँ मेरे को भी इस फील्ड में आगे बढ़ना चाहिए? क्या मानना है आपका?
भारत सरकार द्वारा जो national award, Sant Kabir award, national merit certificate दिए जाते हैं, ये जो है कला की पहचान करने के लिए कि आप एक जो आप जो कल काम कर रहे हैं वो बहुत उच्च दर्जे का काम है, बहुत यूनिक काम है।
जी। जी। जी।
और भारत सरकार इसको जो है प्रमाणित करती है और जो पुरस्कार देने से उनका स्वाभिमान बढ़ता है, कॉन्फिडेंस बढ़ता है और उनको एक पहचान मिलती है उनके काम को।
जी। जी। जी।
तो भारत सरकार प्रयास करती है कि जो भी अच्छा काम करते हैं उनको आगे बढ़ाया जाए, जिससे जो है उनके काम की कला को लोग जानें और उन्हें पहचानें। एक कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ता है तो और लोग भी देख के कि भाई हमको भी इस तरह का सम्मान मिला तो और अच्छा कार्य करने के लिए वो प्रस्तुत होते हैं।
क्या बात है। तो एक और कलाकार हमारे साथ में हैं, मोड़ा राम जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन के आज के कार्यक्रम में। अपना थोड़ा सा परिचय दें हमें।
राम राम सभी को।
राम राम।
मेरा नाम मोडाराम, गांव धनाऊ, जिला बाड़मेर, राजस्थान, बाड़मेर से।
बाड़मेर से हैं आप। जी।
तो मैं काम सीखने के खास साल हो गया, उन्नीस सौ पचासी में काम सीखा मैं।
जी।
ये कसी देगा, ये पट्टू और बल्डी और ये बनाता हूँ।
जी। जी।
तो वो तो वो थी लोगों ने सिखाना करते यहाँ से आया अपना बुनकर सेवा
केंद्र से। जी।
केंद्र से।
जी।
तो यहाँ नहीं मैंने थोड़ा नॉलेज तो दिया कि आप यहाँ आओ और सीखो और आपको ये आगे है योजना, राष्ट्रीय अवार्ड आपको फार्म भराएंगे, आप अच्छा तो पास होगा जी।
जी। जी।
तो वो फार्म भराया यूँ तो वो पास हो गया, तो मैंने राष्ट्रीय अवार्ड मिल गया,
जी। नेशनल मेरिट सर्टिफिकेट मिला आपको, एक बार तालियां होनी चाहिए इस चीज़ के लिए।
नेशनल मेरिट मिल गया। तो मुझे भी खुशी हुई। आगे में लोग जो मेरे पास सीखे ना, वहाँ वहाँ सौ लोग तो सीखने के वो उन्होंने मैं रोजगार दिया है, वो सब काम कर रहा है।
जी। जी। जी।
तो वही भी चाहे भाई आगे और ट्रेनिंग होए तो लोग भी भी बढ़ो और उनको रोज़गार मिले तो ये भारत सरकार ये योजना आगे बढ़ती जाए।
तो आपने जैसा अभी मोडाराम जी बताया कि सौ परिवार आपके साथ जुड़े हुए हैं तो ये जो भारत सरकार की समर्थ योजना थी, आपके साथ साथ सौ परिवारों को किस तरह से ये बेनिफिट यानी लाभ लाभ कैसे पहुँचा रही है ये?
जुड़े हुए। लाभ तो ये ट्रेनिंग दे रहा है यहाँ।
जी।
या ट्रेनिंग में उसको कहे भाई ट्रेनिंग में ये फ़ायदा मिलेगा, आप यो धंधा खुलेगा या आपको डिजाइन नहीं मिलेगी, आपको पोजीशन ज़्यादा बढ़ेगा तो आपको फ़ायदा मिलेगा।
जी। जी। तो तपन जी मैं आपसे जानना चाहूँगा, ये पट्टू साड़ी अभी इन्होंने इसका नाम भी लिया, बहुत ही फ़ेमस, बहुत ही इसको माना जाता है, क्वालिटी भी शायद इसकी अच्छी होती है। तो क्या ये कहीं ना कहीं भारत सरकार के मन में भी था या उनके दिमाग में भी था कि इसका हमें संरक्षण भी करना है, इसको बढ़ाना है, या फिर आपको ये लगा कि ये एक ऐसे बुनकर कम्युनिटी है जहाँ पर इस साड़ी को अच्छी तरीके से बनाया जा सकता है?
जैसा मैंने पहले बताया, समर्थ स्कीम का उद्देश्य है कि मार्केट ओरिएंटेड प्रोडक्ट बनाए जाएँ।
जी।
पट्टू एक ऐतिहासिक प्रोडक्ट है, धरोहर है राजस्थान का, बहुत सालों से बनाया जाता है।
जी। जी।
इसमें कोर्स यान यूज़ किया जाता है और इसका ज़्यादातर प्रयोग जो शॉल और जैकेट बनाने में किया जाता है।
जी।
जबकि साड़ी जो है एक ज़्यादा एक्सेप्टेबल प्रोडक्ट है और बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है।
जी।
और हमने हमने प्रयास किया कि जो जो इनकी टेक्निक ऑलरेडी ये यूज़ करते हैं उस टेक्निक से ही वो साड़ी बनाई जाए। तो वो जो आ, हमने पट्टू साड़ी है उसमें जो ताना जो है फाइन कॉटन का यूज़ करते हैं और बाने में जो है हम जो है लिनन का यूज़ करते हैं, जिससे उसकी फील बहुत अच्छी फील होती है।
जी। बहुत बढ़िया।
और जो उसमें डिज़ाइंस वगैरह यूज़ होते हैं वो ट्रेडिशनली पट्टू में जो डिज़ाइंस यूज़ करते थे उन्हीं डिज़ाइंस को उन साड़ियों में लाया गया, जिससे उन बुनकरों की किसी तरह की परेशानी पड़ी उस डिज़ाइंस को लाने में, और एक प्रोडक्ट बहुत अच्छा डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट बन गया। और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो है इस तरह के प्रोडक्ट बनाने से जो बुनकर हैं वो मार्केट से लिंक कर पाएंगे और अपने आप और डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट बना पाएंगे।
तो इस तरह की जो है जैसे आपने बताया प्रोडक्ट, तो इसकी डिमांड राजस्थान में है आप आ, मतलब आपको लगता है, या फिर भारत में है, या फिर आगे आने वाले टाइम पे शायद विदेश में भी होगी?
ये दरअसल हमने अभी प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस किया है, इसकी फील और जो इसका जो लुक है, हमें पूरा विश्वास है इसकी जो डिमांड और आगे बढ़ेगी।
जी। जी। जी।
और अभी ये धीरे धीरे लोगों में, क्योंकि जो है ये बहुत फाइन यान में बनाया जाता है, हर एक बुनकर इसमें नहीं बना पाया था। हमने अभी चालीस करीब बुनकर वहाँ पे जो है इसे बना रहे हैं चीज़ को।
बहुत ही बढ़िया।
धीरे धीरे इसकी जब डिमांड लोगों को पता लगेगा इस बारे में, हमारा उद्देश्य प्रोग्राम करने का ये है कि इस तरीके से डिफरेंट प्रोडक्ट्स बनाए उन लोग, उसके बारे में लोगों को जानकारी मिले, जिससे उसकी डिमांड बढ़े, लोग जाने और सब लोगों के जो कला को पहचाने।
जागरूक हो। जी। तो आप सबसे भी गुजारिश है कि ये कलाकार जो अपना कला इस समय राजस्थान में नहीं, भारत में नहीं, बल्कि विदेश विदेश में पहुंचाना चाहते हैं, तो आप लोगों का सहयोग भी हमें ज़रूर चाहिए होगा। आप इन कलाकारों को प्रोत्साहित कर सकते हैं, इनके साथ जुड़ के भी कर सकते हैं, और कलाकार भी इनके साथ जुड़ सकते हैं, और कला के प्रेमी हम और आप इनके इन प्रोडक्ट्स को बाय करके भी इनके साथ जुड़ सकते हैं। हमारे साथ में एक और बुनकर कलाकार शामिल है, मैं आपका भी बहुत बहुत स्वागत करता हूं बदरू निशा जी।
जी जी।
अपने बारे में थोड़ा सा परिचय दें हमें।
आ, अस्सलाम वालेकुम नमस्कार दर्शकों मैं बदरुन्निशा केथुन कोटा राजस्थान की रहने वाली हूँ जहाँ पे एक कस्बा है केथुन नाम से वहाँ पे कोटा डोरिया साड़ी का काम होता है और वहाँ पे हमारे साढ़े पाँच हज़ार छः हज़ार के लगभग बुनकर हैं।
वालेकुम अस्सलाम। जी। जी।
और मुझे खुशी है कि हमारे केथून के अंदर नब्बे परसेंट लेडीज़ ही काम करती है तो मैं लेडीज़ को ही ज़्यादा जोड़ पाई हूँ अपने साथ में।
क्या बात है। जी जी।
तो सर हमारे यहाँ पे ग्रुप बनी हुई है जिससे वो बचत गट भी कह सकते हैं अपन, जिसमें वो सौ सौ रुपये महीना जमा करती है।
जी।
तो वहाँ पे हमारे यहाँ पे कम से कम मैं तीन सौ महिलाओं के साथ ग्रुप बना चुकी हूँ।
बहुत बढ़िया।
तो सर हमारा जो बुनकर सेवा केंद्र की जो टीम है तो उनसे भी वो हमारे केथून में थोड़ा परिचय में थे। तो भारत सरकार से एक योजना आई हुई थी समर्थ प्रोग्राम, ट्रेनिंग प्रोग्राम के माध्यम से।
जी जी।
तो हमारे बुनकर सेवा केंद्र की टीम आई केथून में। तो उन्होंने बताया कि भाई भारत सरकार ने बुनकरों के लिए एक योजना निकाली है जो समर्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम के नाम से है।
जी।
तो उनमें बुनकरों को ही भाग लेना है, बुनकरों को ही जोड़ना है और बुनकरों को ही तो मैं इनको आगे बढ़ाना है।
आगे बढ़ाना है। जी।
तो पूरी टीम को मैं महिलाओं को इकट्ठा किया, उनसे परिचय करवाया।
जी।
तो आप तो जानते हैं सर, महिलाओं में थोड़ा सा वो तो रहता ही है कि भाई ये क्या है, हाँ परिवार से जुड़ी हुई होती है।
परिवार से भी जुड़ी हुई होती हैं, समय कमी होती है। जी।
तो उन्होंने कहा पता नहीं हमारा नुकसान होगा या फ़ायदा होगा। तो हमारी जो बुनकर सेवा केंद्र की जो टीम थी वो घर घर गई, महिलाओं को समझाया कि भाई आप समर्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम से जुड़िए, भारत सरकार से जुड़िए।
जी। जी। जी।
अगर आप सरकार से नहीं जुड़ेंगे तो आप घर तक ही सीमित रहेंगे। तो आप उनसे जुड़िए, जो भी आपको लाभ होगा, मार्केटिंग होगी, नई डिज़ाइनिंग होगी। तो भारत सरकार से हमारे जो बुनकर सेवा केंद्र की जो टीम थी तो उन्होंने महिलाओं को समझाया और हमने ऐसे करके बीस महिलाओं से तीस महिलाओं को इकट्ठा किया।
जी।
तो उसमें से कुछ महिलाओं के समझ में आई, कुछ महिलाओं के नहीं आई, ऐसे करके हमने इकट्ठा किया, एक टीम को बनाया बीस महिलाओं की।
जी।
तो हमने बुनाई का कार्य शुरू किया ट्रेनिंग प्रोग्राम के माध्यम से। तो हमारे लिए एक चुनौती थी वो नई, क्योंकि वो डिज़ाइन हमारे लिए नई थी। हमारे केथून के अंदर तो जो बेल बूटे की जो साड़ियाँ हैं वो तो प्रसिद्ध थी, जो थी सही, मगर हमारी जो बुनकर सेवा केंद्र भारत सरकार की जो योजना के तहत जो डिज़ाइन थी तो हमारे लिए एक चुनौती थी।
जी।
उन्होंने कहा भाई ये ये डिज़ाइन बनाना है, तो महिलाएं बुन बुनने वाले, अरे सर ये कैसे होगा कैसे नहीं होगा, बहुत सारे सवाल तो आते हैं सर के साथ में।
<laughs> सवाल तो आते ही हैं। जी, आते ही हैं। जी।
तो उन्होंने समझाया और मैंने भी सहयोग किया कि भाई हो जाएगा सब, ऐसा नहीं है कि हम बुनकर हैं तो कुछ नहीं कर सकते, बुनकर सब कुछ कर सकता है, सब कुछ कर सकता है, ऐसा नहीं।
ये बहुत बड़ी बात बोली है, तालियां एक बार होनी चाहिए। सब कुछ कर सकते हैं बुनकर।
तो उन्होंने समझी उस चीज़ को और हमने ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू करवाया।
जी।
तो भारत सरकार और हमारे बुनकर सरकार बुनकर सेवा केंद्र की टीम ने उन महिलाओं की हमने दस लूम लगाए, एक जगह इकट्ठा किया, क्योंकि आप जानते हैं कि बीस महिलाओं का भी तो दो महिलाएँ इकट्ठी होती है तो लड़ाई झगड़े हो जाते हैं। तो हमने बीस महिलाओं को इकट्ठा किया और एक जगह लूम लगा के हमने उनको ट्रेनिंग प्रोग्राम करवाया।
जी।
तो उनके आगे चुनौती आ गई कि भाई ये बावड़ी का जाला कैसे बंधेगा, इसमें इतना बड़े कैसे डलेंगे नई डिज़ाइन, तो ये थी थोड़ा उनको डिज़ाइनर को भी बुलाया, उन्होंने सबको समाधान किया और महिलाओं को आगे शुरुआत कर दी।
जी। जी।
तो हमारी एक ट्रेनिंग प्रोग्राम जो समर्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम था वो धीरे धीरे चला। कुछ तो दो पाँच आठ दिन तो आप जानते हो कि नई चीज़ करे तो महिलाएँ थोड़ी समझ, फिर वो जब उसको समझने लगी तो उन्होंने बहुत अच्छा काम किया और बहुत अच्छी साड़ियाँ निखर के आई। आज उस साड़ी की मांग है हमारे कैथून के अंदर और उस साड़ी को जब उन उन महिलाओं ने ट्रेनिंग प्रोग्राम ये किया तो उनको भी अच्छा लगा और उनकी आमदनी भी बढ़ी। आमदनी बढ़ी तो उनको भी घर चलाने में थोड़ा अच्छा लगा, बच्चों की भी पढ़ाई ठीक से हुई। तो आज ये है कि अगले साल ये ट्रेनिंग प्रोग्राम हुआ था 2021 में, 2022 तक चला, तो बड़ा अच्छा लगा और वो महिलाएँ जुड़ी और अब वो महिलाएँ जुड़ने के लिए इच्छुक हो रही है कि हमें भी जोड़िए, जुड़ना चाह रही है।
और भी जुड़ना चाह रही हैं। जी।
और सरकार से मैंने भी उनको बताया कि अगर आप कैथून तक ही सीमित रहेगी और सरकार से नहीं जुड़ेगी, जैसे बुनकर सेवा केंद्र और अपने समर्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम के, तो हम समझते भी नहीं समर्थ क्या होता है।
जी।
महिलाएँ पूछे समर्थ क्या होता है, तो समर्थ होता है इकट्ठा होना।
हाँ। हाँ। हम्म।
वो जब शाम को सब इकट्ठा होकर फोटो तस्वीरें खिंचाती थी, अरे ये रोज तस्वीरें क्यों खिंचाती है वो, अरे ये, अरे भाई ये यही समर्थ है, एक इकट्ठा होके सरकार तक आपके फोटो जाए और वो देखे कि वास्तव में कैथून के अंदर महिलाएँ काम कर रही है, किस तरीके से काम कर रही है, तो उन महिलाओं को बहुत अच्छा लगा।
जी। जी। किस तरह से काम कर रही हैं? जी।
और मैं तो यही कहना चाहूँगी भारत सरकार से कि ऐसी योजनाएँ निकालते रहे और अपने बुनकर सेवा केंद्र की जो टीम है उन भारत सरकार को उस टीम को बहुत साफ धन्यवाद देना चाहूँगी कि उनका बहुत बड़ा सहयोग रहा।
तो एक बार तालियाँ बनती है उस टीम के लिए भी।
और जी बिल्कुल बनती है सर, क्योंकि उन्हीं का ही तो योगदान रहा। अगर आज समर्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम वो हमारे कैथून में नहीं लेके आते तो हम तो समझते ही नहीं।
जी।
और उस डिजाइन उन्होंने क्या संस्कृति डिजाइन बनाई है सर, उन, उन्होंने अरबर हार्ट उसमें बना दिया, हनुमान, वो पता नहीं उनकी एक अलग ही डिजाइन थी जो हमारे लिए बहुत अच्छी पसंद हुई।
क्या होता है, क्या है? जी।
और आज जब भी मैं उन डिजाइनों को किसी को दिखाती हूँ सर, कैथून के अंदर बहुत सारी टीमें आती है तो वो कहते हैं वाह बहुत खूबसूरत डिज़ाइन है और बहुत अच्छा है। और महिलाओं को आगे बढ़ने का एक प्रोत्साहन मिला और बहुत अच्छा लगा सर। तो मैं कोट, ये हमारा हथकरघा कोटा डोरिया स्वयं सहायता समूह है, तो इसमें मैं सौ महिलाओं को जोड़कर ही मैंने समर्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम पूरा करवाया है सर।
क्या बात है, बहुत ही अच्छा।
बहुत अच्छा।
एक बार तालियाँ हो जाए, महिला सशक्तिकरण के लिए भी तालियाँ होनी चाहिए। तो तपन जी, जैसे महिला सशक्तिकरण की हम बात कर रहे हैं या ये बात कर रहे हैं कि बहुत सारी महिलाएँ इसमें आके जुड़ी, डिज़ाइन जैसे बदरुन्निसा जी ने बताया कि भारत सरकार ने इनको दी थी और वो डिज़ाइन थोड़ी सी चैलेंजिंग स्टार्टिंग फ़ेज़ में लगी, उसके बाद तो फिर वो बहुत कॉमन हो गई। तो ये क्या हम दिमाग में रखते हैं जब हम हम की बात करें तो मैं भारत सरकार की बात कर रहा हूँ, क्या हम ये दिमाग में रखते हैं कि इस तरह की डिज़ाइन या पैटर्न ज़्यादा फ़ेमस होगा या फिर इस तरह से हम ज़्यादा लोगों तक पहुँच करके सेल्फ हेल्प ग्रुप को बेनिफिट कर पाएँगे?
ये दरअसल जब भी हम कोई प्रोडक्ट मार्केट करते हैं उसके पीछे स्टोरी ज़रूर होनी चाहिए कि जो प्रोडक्ट नहीं बिकता स्टोरी बिकती है।
जी बिल्कुल। जी
अब जैसे कोटा डोरिया एक बहुत पुरानी टेक्निक 400 साल से ज़्यादा पुरानी साड़ी है। जब उन्होंने वहाँ वो उसको इम्प्लीमेंटेशन किया तो हमारे लिए भी एक बहुत चैलेंजिंग था कैसे इसको जो अलग तरीके से बनाया जाए।
जी।
तो एक जो हमने इसमें कमी महसूस करी उसमें यह था कि जो कोटा डोरिया साड़ी है उनका किसी भी तरह राजस्थान कल्चर ट्रेडिशन से कोई लिंक नहीं है।
जी।
तो हमने ये प्रयास किया कैसे इसको राजस्थान कल्चर ट्रेडिशन से जोड़ा जाए कि राजस्थान अपने आप में एक चलता फिरता पूरा राज्य एक म्यूजियम है।
कलरफुल है, वाइब्रेंट है।
हाँ हाँ इसमें विभिन्न कुछ हवा महल है, सिटी पैलेस है, कुछ ऐसी चीज़ें हैं, ब्लू पॉटरी है, जिनको देखते ही हम जो है उसको लिंक कर पाते कि राजस्थान का एक ऊँट है।
जी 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 जी
तो कुछ इस तरह की चीज़ें थी जो हमने जो इसको इम्प्लीमेंटेशन का इनके इनसे डिज़ाइंस लेके इंस्पिरेशन लेके उनको साड़ियों में डाला, जिससे वो जो साड़ियाँ जो राजस्थान कल्चर ट्रेडिशन से जुड़ गई।
जी
तो इससे ये अच्छा ये रहा कि जो भी आप साड़ी देखेंगे तो उससे आपको फील होगा कि जो ये राजस्थान से आई हुई है, क्योंकि उसमें इमेज राजस्थान की है।
क्या बात है।
तो ये हमने पूरा प्रयास किया कि कैसे उसको जो मार्केट से लिंक कर पाएँ, एक स्टोरी डेवलप कर पाएँ, जो वीवर्स बेचे उसको तो कोई स्टोरी उसमें जो सुना सके।
तो ये बहुत ही अच्छी पहल है जिसमें कि हम राजस्थान की हमारी संस्कृति, हमारी कला को भी दर्शाना चाहते हैं। और आज कहीं ना कहीं इस बात को बोलते हुए मुझे बहुत गर्व महसूस होता है कि राजस्थान का नाम अब कहीं छुपा हुआ नहीं है। कला के मामले में अगर हम बात करें, कलरफुलनेस के बारे में हम बात करें, तो सिर्फ भारत में ही नहीं, हम परचम लहराते हैं पूरी दुनिया में। एक बार राजस्थान के लिए तालियाँ जोरदार होनी चाहिए। हमारे बीच में एक और कलाकार आशीष जी, आशीष जैन जी, आपका स्वागत है दूरदर्शन के आज के हमारे कार्यक्रम में। अपने बारे में थोड़ा सा परिचय दें।
नमस्कार सर, हमारा नाम आशीष कुमार जैन, विद्यार्थी सतकर्घा प्रोड्यूसर लिमिटेड कंपनी हमारी आवा में बनी हुई है, उसके हम चेयरमैन हैं।
जी आशीष जी। जी।
और हमारी वस्त्र बुनाई की जो परंपरा प्रारंभ होती है, कहानी प्रारंभ होती है, वो ऐसे होती है कि हमारे गांव के आसपास गांव है आवा, उसके आसपास 50 किलोमीटर तक कोई किसी प्रकार का हथकरघा का काम नहीं होता।
अच्छा।
पहले से कभी नहीं होता, वहाँ के आदमी जानते भी नहीं हथकरघा में कैसे बुनाई होती है, कैसे क्या होती है। 2017 में हमने ये कार्य प्रारंभ किया हमारे गुरुजी के आशीर्वाद से।
जी।
भाई अहिंसक पहने अहिंसक खाएं, जैसे अपन अपने यहाँ पे परंपरा में अपनी कहावत भी चलती है, जैसा खाए अन्न वैसा हो मन।
अहिंसा परमो धर्म भी हम कहते हैं।
हाँ, तो अपने उस हिसाब से कि जैसे अपन वस्त्र पहनेंगे वैसा होगा।
जी।
तो हम धागा लाते और उस धागे से हम प्लेन कपड़ा बनाते थे, जैसे टावल हो गया, बेडशीट हो गई, चादर हो गया, प्लेन फैब्रिक हो गया, ये बनाते थे।
अच्छा। जी।
अब सबसे बड़ी समस्या क्या आती थी कि एक तो हैंडलूम वैसे ही महंगा पड़ता था और मार्केट में उससे अच्छी अच्छी आधुनिक चीज़ें भी आती है उसी रेट में और उससे अच्छी कंपटीशन में।
अब हमारे पास धीरे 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 कम होता गया व्यापार, परंतु उसी समय दो तीन साल के बाद भारत सरकार के बुनकर सेवा केंद्र के हम संपर्क में आए और बुनकर सेवा केंद्र के संपर्क में आने के बाद उसी समय समर्थ एक ट्रेनिंग प्रोग्राम चला था।
जी।
अब हमारे बुनकरों को जो सबसे बड़ी समस्या आती है वो ये आती है कि वो आधुनिकता से नहीं जोड़ पाते, जो चीज़ बनी आ रही है उसी को बनाते जाते हैं, पुरानी ट्रेडिशन को फॉलो करते जाते हैं।
पुराने ट्रेडिशन को फॉलो करते हैं। जी।
और जो नई पीढ़ी आती है उसको नया माल चाहिए, नया कलर चाहिए, नया कलर कॉम्बिनेशन चाहिए, नई नई डिजाइन चाहिए।
जी। बिल्कुल।
अब वो बुनकर क्योंकि रेट वैसे ज़्यादा है, हाथ का काम है, वो डिजाइनर हायर करे तो उसकी इनकम बहुत ज़्यादा हो जाए, डिजाइनर का पे बहुत ज़्यादा करना पड़े। अब बुनकर सेवा केंद्र ने जो समर्थ योजना चालू करी, उस समर्थ योजना में ये सब समस्याओं का समाधान हो गया। क्योंकि समर्थ योजना क्या कह रही है, वो ये कह रही है कि जो प्लेन कपड़ा तुम बना रहे हो, तुम्हारे पास जो डिजाइनें नहीं है, तुम पिछड़ते जा रहे हो जो आज के मार्केट से, उस मार्केट में ला करके अपने को खड़ा करना चाहते हैं।
क्या बात है।
अब अभी तक राजस्थान में एक ही साड़ी प्रसिद्ध है, कोटा डोरिया साड़ी।
हम्म। जी।
अब उसके बाद हमारे यहाँ की आवा की नई कहानी शुरू होती है। इस समर्थ योजना से हमारी नई कहानी शुरू हुई और वो कहानी ऐसी शुरू हुई कि वहीं से हमने आवा साड़ी करके एक ब्रांड बना दिया। तीन साल का एक छोटा सा पीरियड हुआ है जिसमें दो साल कोरोना के भी आ गए।
जी। बिल्कुल।
तीन साल में हमने उस साड़ी में सबसे पहले उस साड़ी की विशेषता है कॉटन में बनाई पूरी, क्योंकि हमारा सिद्धांत अहिंसक था, तो कॉटन में बनाई और कॉटन में मर्सराइज कॉटन जो सिल्क जैसी चमक देता है वो।
जी।
वो साड़ी देखते ही आदमी को पसंद आती है, आकर्षित करती है अपने आप।
बहुत बढ़िया।
उसके कलर कॉम्बिनेशन, उसमें दो स्ट्राइप होते हैं और उसमें देखो कैसे कैसे हम इम्प्रूव करते गए, कैसे कैसे डिजाइनें बनते गए। नेचुरल डाई में भी हमने साड़ी बनाई और नेचुरल डाई में पहले तो हमारे अच्छे अच्छे कलर कॉम्बिनेशन हो गए और कलर कॉम्बिनेशन उससे निकल गए नेचुरल डाई से।
जी।
तो उस साड़ी में जेकार्ड का काम राजस्थान में बहुत ज़्यादा होता है, तो बुनकर सेवा केंद्र के सहयोग से हमने उस काम में भी उस टेक्निक को भी इसमें यूज किया।
जी।
जेकार्ड को, डोबी को, जाला टेक्निक से हमने उस साड़ी में बनाई, बूटी डाली और वो साड़ी आज ऐसी स्थिति में पहुंच गई, इस स्थिति पर पहुंच गई कि उसकी मार्केट में बहुत डिमांड आ रही है। अभी हमने साल डेढ़ साल के अंदर कम से कम चार से पाँच हज़ार साड़ी बना करके बेच दी। अब इसको बेचने से क्या फ़ायदा हुआ कि ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार बढ़ा, जो बुनाई करने वाले हैं वो जुड़े।
जी।
और एक विशेषता, हमारा सेंटर पे जो आदमी जुड़े हुए सब युवा है। पहले शुरुआत में युवा को हमने जोड़ा है, जबकि इस कला के साथ युवा नहीं जुड़ना चाहता, कभी युवा जुड़ना नहीं चाहता।
तो ये बहुत अच्छी बात है। जी।
जिनके पिताजी कर रहे थे, पिताजी भी नहीं चाहते थे कि मेरा बेटा इस काम में जाए, लेकिन हमने कला बढ़ी।
लेकिन आप जुड़ रहे हैं।
अब समर्थ योजना हो गई, एक समर्थ योजना एक विद्यालय की तरह काम कर रही है, जहाँ से स्किल डेवलप हो रही है उनकी और वो सीख के और खुद ही अपने अर्जन कर रहे हैं। आज 500, 600, 700 रुपये आराम से प्रतिदिन के वो कमा लेते हैं।
क्या बात है।
तो हमारे यहाँ पे युवा जुड़े, फिर उसके बाद एक को देख के एक को देख के कारोबार बढ़ता गया और महिलाएं भी जुड़ती गई।
बहुत बढ़िया।
तो आज हमारी साड़ियों की बहुत डिमांड आ रही है। अभी हमने जब बुनकर सेवा केंद्र के पास जब भी कोई ऑफर आता था तो हमारे को दिल्ली आर्ट में जो एग्जीबिशन भारत सरकार के सहयोग से लगाई जाती थी उसमें जाते थे, वहाँ पर हम उस साड़ी को डिस्प्ले करते थे। तो डिस्प्ले करने के बाद आदमी देखता था, उसको बड़ा अच्छा लगता था, क्योंकि यहाँ पर जब जब भी ऐसे आयोजन हुए तो हमने उसका फैशन शो भी करवाया, फैशन शो में भी साड़ी को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला। तो जब हम दिल्ली में इनमें हमने उसको डिस्प्ले किया तो वहाँ के अधिकारियों ने देखा, अधिकारियों ने देखने के बाद उनको लगा कि इस बार दिल्ली में जनपद में जो पिचहत्तर साड़ियाँ विरासत नाम से वो ब्रांड बना के उन्होंने चला रखा है जनपद में, जिसका अभी वस्त्र राज्य मंत्री दर्शना जरदोश जी ने उद्घाटन किया था।
बहुत बढ़िया। जी। जी।
तो वहाँ पर उन पिचहत्तर साड़ियों में आवा साड़ी का स्थान आ गया। ये हमारी सबसे बड़ी उपलब्धि रही बुनकर सेवा केंद्र के नाम से।
क्या बात है, तालियां होनी चाहिए इस बात के लिए तो।
मतलब आज जो पहले के पचास साल से साठ साल से जो ब्रांड बन रहे थे, उन ब्रांड में वहाँ तक तो हम पहुँच चुके हैं।
पहुंच गए हैं आप, आगे भी बहुत पहुंचेंगे आशीष जी।
अब आगे भी हम और पहुंचेंगे, आप सबका सहयोग रहेगा, सबका सहयोग से ही काम होता है।
<laughs> बिल्कुल पहुंचेंगे, बिल्कुल पहुंचेंगे।
तो आज वहाँ पर हमने लाइव डेमो चल रहा है, एक हमारे बुनकर वहाँ पर बैठे हुए, वो बुनकर वहाँ पर बुनाई कर रहे हैं और सबके सामने लाइव बना करके साड़ी को लाइव डिस्प्ले कर रहे हैं।
बहुत बढ़िया,
और हमारी साड़ी में हम लिनन में भी बना रहे हैं। अब देखो हमने धीरे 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 बढ़ते जाते हैं, पहले कॉटन में बनाए, मर्सराइज कॉटन में चमक आती है, फिर उसके बाद हमने लिनन में बनाए। तो ये हमारी साड़ी में और बढ़ती जाती है और इस साड़ी की कीमत पाँच हज़ार रुपये से हम शुरू करते हैं और इसका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स भी हमारे को मिल रहा है और बहुत अच्छे स्तर पे हमारा ये व्यापार चल रहा है, रो-, लोगों को रोजगार मिल रहा है और लोग हमसे जुड़ रहे हैं।
बहुत बढ़िया, जुड़ रहे हैं। क्या बात है, बहुत ही अच्छी बात हमारे सामने आई है। तालियां एक बार जोरदार जरूर बनती हैं। तपन जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत।
हमारे सब कलाकारों को हम नतमस्तक करते हैं, धन्यवाद देते हैं। और आप सभी को भी हम यही बोलना चाहते हैं कि आप हमारे साथ जुड़े रहें, इसी तरह से हमें प्यार देते रहें और इस कला को विलुप्त ना होने दें। हम सब इसमें ज़रूर भागीदारी कर सकते हैं। फिर आपके बीच में आएंगे एक और कार्यक्रम को लेकर के। तब तक अपना ख्याल रखें। नमस्कार, जय हिंद।